हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाने वाले हैं महाराष्ट्र की फ़ेमस थालीपीठ की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है और मिक्स आटा से बनाई गई है तो आइए इसे बनाना शुरू कर देते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कप गेहूं का आटा ले लिया है, उसमें अब हम एक कप ज्वार का आटा डालेंगे, उसके बाद डालेंगे एक कप बेसन, उसके बाद डालेंगे एक कटा हुआ प्याज, बारीक कटे हुआ धनिया और जिंजर गार्लिक का पेस्ट और यहाँ पे मैंने अजवाइन ले लिया है। अजवाइन को हाथों से क्रश करके डाल लेना है। स्वादानुसार नमक डालेंगे, चुटकी भर हल्दी डालेंगे, ये ऑप्शनल है। और यहाँ पे रेड चिली पाउडर डालेंगे। इसकी जगह आप कुटी हुई ग्रीन चिली का भी इस्तेमाल कर सकते हो। उसके बाद डालेंगे धनिया पाउडर, गरम मसाला और साथ में जीरा। और उसके बाद डालेंगे एक टेबलस्पून कुकिंग ऑयल और सभी चीज़ों को हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका हमें सॉफ्ट मुलायम आटा बना लेना है। ज़्यादा सख्त आटा नहीं बनाना है। तो यहाँ पे हम आटा बनकर तैयार करेंगे। तो आटा इस तरह से हमें बना लेना है। तो अब हम इसमें से एक लोई निकालेंगे और थालीपीठ बनाने के लिए ले लेंगे। तो हाथों पे ऐसे इसे थपथपाना है और उसके बाद हम एक कपड़ा ले लेंगे और कपड़े पर पानी डालकर इसे अच्छे से गीला कर देंगे। उसके बाद जो हमने लोई ली थी उसे इस पर रख कर हाथों से थपथपा कर इसे हम बड़ा करेंगे। जितना थालीपीठ आपको बड़ा कर लेना है आप अपने हिसाब से कर सकते हो। तो यहाँ पे हम बीच में से ऐसे छेद दे देंगे ताकि ये सेक कर क्रिस्पी बन जाता है, इसीलिए। अब हम इसे सेकेंगे तो पैन रखा है गैस पर, ऑयल या घी डालेंगे और ये बना हुआ थालीपीठ डालेंगे और अच्छे से इसे निकालेंगे। तो यहाँ पे ऊपर से हमें ऑयल या घी का इस्तेमाल कर लेना है। तो इस तरह से हमें एक साइड यहाँ पे सेक चुकी है। अब हम दूसरी साइड से भी अच्छे इसे अच्छे से सेकेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है इसे बनाने में, सिर्फ पंद्रह मिनट में ये बनकर तैयार हो जाती है। तो यहाँ पे दोनों तरफ से अच्छे से हमारा थालीपीठ बनकर तैयार हो चुका है। आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा क्रिस्पी बनकर तैयार हो चुका है। इसी तरह से मैंने सारे थालीपीठ को बना लिया है। अब हम एक प्लेट में निकालेंगे और आप इसे दही के साथ या चटनी के साथ या बिना दही चटनी के भी खा सकते हो। कैसी लगी रेसिपी ज़रूर बताना। मिलते हैं अगली वीडियो में।